नमस्कार दोस्तों, Adroit Competitive Classes में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग रीजनिंग का BLOOD RELATION कर रहे थे। आज उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चन करते हैं। लास्ट टाइम हमने कोडेड इक्वेशन टाइप वाले क्वेश्चन किए थे, जो कि BLOOD RELATION के अंदर कोडेड रिलेशन जो आते हैं, ठीक है। पहले हमने पढ़े थे जो फ्रंट से बैक की तरफ जाते हैं, यानी आगे से पीछे की तरफ जाते हैं। आज हम पढ़ने वाले जो पीछे से आगे की तरफ जाने वाले हैं, उन सवालों को किस तरीके से टैकल करेंगे, चलिए सोल्व करके देखते हैं। आज जो बच्चे तेईसवां दिन है, तेईसवें दिन के साथ इस क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं हम लोग। चलो बच्चे, क्वेश्चन है इस तरीके से, देखो क्या लिखा, A plus B means B is the father of A. A plus B, इस प्लस का मतलब क्या है, बी ए का फादर है, यानी रिवर्स रिलेशन बताया गया। कैसे रिलेशन बताया, रिवर्स। ए माइनस बी मतलब B is the mother of A, यानी पीछे से आंसर बताया गया, ठीक है। इसका मतलब है इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम पीछे से चलेंगे। ये बात आई समझ में? अगर बा बार ऐसे करेंगे तो हमारा क्वेश्चन कभी ठीक नहीं होगा, तो इसको पीछे से करना शुरू करते हैं ताकि सीरीज में क्वेश्चन सोल्व हो जाता है। बस ये ध्यान रखना है, अगर A plus B means A is the father of B होता तो हम आगे से पीछे की तरफ जाते, B is the father of A तो आगे की तरफ जाएंगे, पीछे से आगे। इतनी बात आ रही समझ में? चलो एक दो सवाल ट्राई करके देखते हैं, फिर आपको ये सवाल अच्छे से आ जाएंगे। एग्जाम में कई बार थोड़ी सी गलती हो जाती है, हम इसको पढ़ते ही नहीं है, पहले वाले को दूसरे का फादर बना लेते हैं और इतनी सी गलती ही हमारे सवाल को बिल्कुल गलत कर देगी। चलो शुरू करते हैं बच्चे, ठीक है। क्या कहता है, पी हैशटैग क्यू। हैशटैग का मतलब क्या है, डॉटर। अब हमें कुछ नहीं देखना, सिर्फ ये देखना हैशटैग का मतलब क्या है, डॉटर। तो पी डॉटर है क्यू की, तो देखो पी इधर आ जाएगा, डॉटर है किसकी, क्यू की, तो क्यू कहाँ आ गया, ऊपर। उसके बाद क्यू स्टार आर, स्टार का मतलब क्या है, सन। ये जो क्या है, सन है किसका, आर का, तो आर और ऊपर आ जाएगा, आर हमारे पास आ गया इधर, ठीक है। उसके बाद आर प्लस एस, प्लस का मतलब क्या है, फादर। आर प्लस का मतलब क्या है, फादर। आर जो है फादर है किसका, एस का, तो एस आ जाएगा इधर। एस हैशटैग टी, हैशटैग का मतलब है डॉटर, हैशटैग का मतलब क्या है, डॉटर। ये डॉटर है किसकी, टी की, तो टी आ गया ऊपर। ये दोनों भाई बहन आ गए। जब दोनों भाई बहन आ गए तो यहाँ एक चीज़ जो आने वाली है वो क्या है कि भाई देखो ये होने वाली है माइनस, और इन दोनों के बीच में आएगा हस्बैंड वाइफ का relation. T minus U, minus का मतलब क्या है, मदर। टी जो है वो क्या है, मदर है, ठीक है भाई। टी मदर है किसकी, ठीक है, टी है मदर you की, तो ये मदर है यू की, तो यू आ जाएगा इधर। इतनी बात आई समझ में। सवाल क्या दिया है, किस तरीके से पी यू से संबंधित है, पी का यू के साथ क्या संबंध है। ये देखो, ये सारे के सारे भाई बहन होंगे, ये सारे के सारे क्या है, भाई बहन, ठीक है। तो <clears throat> भाई का, भाई की बेटी है, ये भाई की बेटी है, ठीक है। भाई की बेटी को क्या बोलते हैं, भतीजी, क्या बोलते हैं, भतीजी, ठीक है। तो ये इसकी भतीजी लगने वाली है और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, नीस। ऑप्शन क्या आ गया, नीस। इतनी बात आई समझ में। ये डायग्राम बनने वाला है, इसको ध्यान से आपको देख लेना है। आगे चलते हैं बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। A plus B means B is the father of A, यानी रिवर्स वाली चीज़ लगाई है, यानी यहाँ से ये रिलेशन लगा। और जब यहाँ से ये रिलेशन होता है तो आपको कहाँ से शुरू करना है, पीछे से आगे की तरफ जाना है। इतनी बात आ रही समझ में। चलो इस सवाल को आगे करते हैं। पी स्टार क्यू, स्टार का मतलब क्या है बच्चे, स्टार का मतलब है सन, तो इसका मतलब है पी जो है वो सन है इसका, क्यू का, तो क्यू आ जाएगा अपने पास ऊपर। Q divide by R, divide का मतलब है सिस्टर, ये सिस्टर है किसकी, आर की, तो आ जाएगा सेम जनरेशन, किसमें आ गया, सेम जनरेशन में। आर स्टार एस, स्टार का मतलब क्या है, सन, आर जो है वो सन है किसका, एस का, सन है तो ये प्लस का निशान ऊपर आ जाएगा S, S plus T, plus का मतलब क्या है, फादर, एस जो है वो फादर है किसके, टी के, तो टी आ जाएगा नीचे इस सेम जनरेशन में, फादर है तो ऊपर, जनरेशन आएगी नीचे, तो रखेंगे इसको नीचे। उसके बाद क्या, टी मल्टीप्लाई यू, मल्टीप्लाई का मतलब है ब्रदर, भाई टी जो है वो ब्रदर है किसका, यू का। इतनी बात आई भाई समझ में। अब देखो एक बार फटाफट, ये सबसे सीनियर है, ये सारे के सारे भाई बहन कहलाएंगे और ये बहन का बेटा है। अब सवाल क्या पूछा है, पी यू से किस प्रकार संबंधित है, पी का यू के साथ क्या संबंध है, पी का यू के साथ क्या संबंध है, सारे भाई बहन हैं, ठीक है। ये बहन का कौन है, बेटा, बहन का क्या है, बेटा। बहन के बेटे को क्या बोलते हैं, भांजा, क्या बोलते हैं, भांजा, ठीक है। या फिर आप इसको नेफ्यू भी बोल सकते हो, तो ऑप्शन क्या आ गया, फोर्थ। ये कई बार गड़बड़ करता है, ऐसे नेफ्यू दे देता है तो आपको समझ में ना आए तो ध्यान रखना, इंग्लिश हिंदी दोनों टर्म आपको लॉजी टर्मोलॉजी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आगे देखो बच्चे, A plus B, B is the father of A, यानी फिर से रिवर्स चल रहा है, और जब फिर से रिवर्स चल रहा है तो हमें जो अपना आंसर है वो कैसे करना पड़ेगा बच्चे, यहाँ से हम अपना आंसर करेंगे रिवर्स से। पी प्लस क्यू, प्लस का मतलब क्या है, फादर, यानी पी जो है वो फादर है किसका, क्यू का, ठीक है। Q multiply by R, multiply का मतलब क्या है, ब्रदर, ध्यान रखना मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, ब्रदर। तो क्यू जो है वो ब्रदर है किसके, आर, ठीक है। R divide by S, divide का मतलब क्या है, सिस्टर, तो भाई आर जो है वो सिस्टर है किसकी, एस की। S multiply by T, multiply कहाँ है, ये रहा भाई, मल्टीप्लाई का मतलब है ब्रदर, तो भाई ये क्या है, ब्रदर, किसका ब्रदर है, टी का, तो टी आ गया इधर। टी प्लस यू, प्लस का मतलब है फादर, टी फादर है किसका, यू का, तो यू कहाँ आ गया, नीचे। इतनी बात आई समझ में। अब यहाँ देखो बच्चे, ये सारे के सारे ब्रदर सिस्टर होंगे, ये इनके पिता होंगे, ये सारे के सारे भाई बहन, ये कौन होने वाले, इसके पिता, नीचे आ गया यू।
ठीक है, यानी ये अगर आप हो, ये आपके बेटे या आपके बेटे का बेटा, ठीक है। अब सवाल क्या है, पी यू से किस प्रकार संबंधित है, पी जो है यू से किस प्रकार संबंधित, पी इसके क्या लगे, कौन सी जनरेशन, ऊपर वाली जनरेशन, बेटे का बेटा लगता है ये, तो मैं कौन लगा, मैं दादा लगा, ठीक है। तो यू तो पी का क्या लगने वाला है, पोता, और पी बी यू का क्या लगेगा, दादा, और यू पी का क्या लगने वाला है, पोता। तो इसने पूछा क्या है, पी यू से किस प्रकार संबंधित है, तो आंसर क्या आ जाएगा, ये इसके कौन है, दादाजी हैं। इतनी बात आई समझ में। इक्वेशन जरूर मैच कर लेना बच्चे, कई बार हो सकता है कि इक्वेशन थोड़ा अप डाउन कर दो आप, इक्वेशन सेम बनी तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर जरूर आ जाएगा। आगे चलो बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन है U plus T star S multiply by R minus Q plus P, A plus B means B is the father of A. तो हम कहाँ चलेंगे, रिवर्स से अपने क्वेश्चन को ट्राई करेंगे। देखो बच्चे, मल्टीप्लाई बाई क्यू, मल्टीप्लाई का मतलब है ब्रदर, ठीक है, तो हम लिखेंगे भाई जो P है वो ब्रदर है किसका, Q का। उसके बाद है माइनस, माइनस का मतलब क्या है, मदर, माइनस का मतलब है मदर। Q है जो मदर है वो किसकी है, R की मदर। उसके बाद क्या, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब है ब्रदर, R जो है वो भाई है किसके, S के, तो S आ जाएगा इधर। उसके बाद क्या, स्टार, स्टार का मतलब है सन, ये जो सन है किसके सन है बच्चे, ये T के सन है, तो T आ गया इधर। अब ध्यान से सुनना, ये दोनों भाई हैं, इसकी माता ये है तो ये इसके बेटे हैं, तो सिंपल सी बात है ये आएगा प्लस, और इन दोनों ही कराओ शादी, ये हो जाएंगे हस्बैंड वाइफ, ठीक है। उसके बाद देखो T प्लस यू, प्लस का मतलब है फादर, ये जो फादर है किसके, यू की, तो यू आ जाएंगे इधर, आ गया ना पॉजिटिव साइन, ये दोनों हस्बैंड वाइफ ही बनने वाले। फिर सवाल क्या, पी यू से किस प्रकार संबंधित है, पी का यू के साथ क्या संबंधित है, ये देखो बच्चे, ये नीचे वाले सारे के सारे भाई बहन हैं, ठीक है, ये इनके पिता माता पिता हैं, ठीक है। अब ध्यान रखना ये आप खुद है, ये आपकी मदर है, मदर का भाई आपका कौन लगेगा, मामा लगेगा। तो पी यू से किस प्रकार संबंधित है, पी इसका क्या होने वाला है, मामा होने वाला है, तो आंसर कितना आ जाएगा, तीन। इतनी बात आ रही है बच्चे समझ में? ऐसे सीखते रहो, सारी चीज़ आ जाएंगी आप लोगों को, सीखते रहोगे तो आ जाएगी, सीखोगे ही नहीं तो कैसे काम चलेगा। आगे चलो बच्चे, next question, A plus B means B is the father of A, फिर रिवर्स बता रहा है, और जब रिवर्स बता रहा है तो अपना आंसर रिवर्स में ही होने वाला है, यहाँ से शुरू होकर यहाँ खत्म होगा। P divide by Q, divide का मतलब क्या है, सिस्टर, डिवाइड का मतलब क्या है, सिस्टर, तो P जो है वो सिस्टर है किसकी, Q की। Q प्लस आर, प्लस का मतलब क्या है, फादर, ये फादर है किसके, ये फादर है आर के, तो आर आएगा नीचे, फादर आएगा ऊपर। R divide by S, divide का मतलब क्या है, सिस्टर, ये सिस्टर है किसकी, S की, ठीक है। S हैशटैग टी, हैशटैग का मतलब है डॉटर, ये जो डॉटर है इसकी डॉटर है बच्चे टी की, तो टी फिर से ऊपर आ गया। अब जब टी फिर से ऊपर आ गया, सिंपल सी बात है, ये बनेगी माइनस और दोनों की होगी शादी, ये करवा दी भाई शादी। अब देखो हमने अपनी तरफ से माइनस लगा दिया, ये आंसर आएगा ही माइनस। देखना अगला क्या, टी माइनस यू, माइनस का मतलब क्या है, मदर, टी जो है वो मदर है किसकी, यू की।
T जो है मदर क्या है, यू। फिर से सवाल पूछा है पी यू से किस प्रकार संबंधित है, पी का यू से क्या संबंध होने वाला है। ये नीचे वाले सारे भाई बहन होंगे, ठीक है। इस बार फादर की बहन, फादर की क्या है ये बहन है, बुआ लगेगी बच्चे। फादर की बहन क्या लगेगी आपकी, बुआ लगने वाली है। बुआ लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ, लेकिन आंट लिखा हुआ, तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, ऑप्शन फोर्थ यानी आंट। इतनी बात आई बच्चे समझ में। अब आगे चलते हैं। A plus B, B is the father of A, फिर से वही रिवर्स सवाल, और जब रिवर्स सवाल है तो हमारा आंसर भी कहाँ है, से चालू करेंगे हम लोग रिवर्स से। P multiply by Q, multiply का मतलब है ब्रदर, पी जो है वो ब्रदर है किसका, क्यू का। तो सेम जनरेशन है तो सेम में लिखेंगे, सेम जनरेशन तो सेम साइड। उसके बाद है हैशटैग आर, हैशटैग का मतलब क्या है, डॉटर। भाई ये जो डॉटर है, पी मल्टीप्लाई का मतलब था ब्रदर, पी जो है ब्रदर है किसका, क्यू का। हैशटैग का मतलब है डॉटर, ये जो डॉटर है वो किसकी है, आर की डॉटर है। R divide by S, divide का मतलब है सिस्टर, आर जो है सिस्टर है किसकी, टी की। उसके बाद है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब है ब्रदर, तो टी ब्रदर है किसका, टी है ब्रदर है। ये क्या कर दिया, दोबारा देखते हैं बच्चे एक बार, थोड़ी सी गड़बड़ होगी। <clears throat> देखो बच्चे एक बार दोबारा देखते हैं इसे। P multiply by Q, multiply का मतलब है बच्चे ब्रदर, तो P जो है, P जो है ब्रदर है अपने पास Q का। उसके बाद Q hashtag R, hashtag का मतलब है डॉटर, ये जो डॉटर है किसकी, आर की, तो आर आ जाएगा अपने पास ऊपर, ठीक है। आर डिवाइड एस, डिवाइड का मतलब है सिस्टर, आर जो है सिस्टर है किसकी, एस की, तो एस आ गया इधर। S multiply by T, S multiply by T, multiply का मतलब है ब्रदर, एस जो ब्रदर है वो किसका है, टी का। T hashtag U, hashtag का मतलब है डॉटर, ये डॉटर है किसकी, यू की, तो यू कहाँ जाएगा, ऊपर, ठीक है। अब यहाँ देखो जो इंपॉर्टेंट बात है, ये सारे के सारे भाई बहन होंगे, इधर ये दोनों भाई बहन होंगे और ये भाई साहब सबसे ऊपर होगा। इतनी बात आई समझ में, ये सारे भाई बहन, ये इसके मदर या फादर, ठीक है। अब ये कौन है, बेटी के बेटा और बेटी, ठीक है। ये अगर आप या आपकी बेटी है तो ये आपके क्या कहलाएंगे, ये आपके नाती या नातिन कहलाएंगे, ठीक है। अब इसने बोला कि भाई यू का पी से क्या संबंध है, भाई यू का पी के साथ क्या संबंध है, भाई या तो ये तो नाना निकलेगा या नानी निकलेगी, क्योंकि देखो इसका भी जेंडर नहीं बता रखा, तो नाना या नानी इसका आंसर रहेगा ही ऑप्शन में। अच्छा यहाँ देखो इसने नाना भी दे रखा है और नानी भी दे रखी है। अगर नाना नानी में से कोई एक दे रखा होता तो अपना आंसर बिल्कुल आ जाता, वही लगा के आगे निकल लेते। लेकिन हम क्या बोलेंगे, अभी जानकारी अधूरी है, ना ही हम नाना लिख सकते ना हम नानी लिख सकते। अगर पॉजिटिव आंसर होता तो नाना, नेगेटिव होता तो नानी। इस क्वेश्चन को इस तरीके से डील करेंगे और ऐसे सवाल एग्जाम में देखने को जरूर मिलते हैं। आगे देखो बच्चे, सेम सवाल है, इसको भी हम यहाँ से ट्राई करने वाले हैं पीछे से।
पी प्लस क्यू, प्लस का मतलब क्या है बच्चे? फादर। तो भाई जो पी है वो फादर है किसके? क्यू के। तो जो फादर है वो ऊपर जनरेशन में, जो बेटा है वो नीचे वाली जनरेशन में। उसके बाद है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब क्या है? ब्रदर। तो ये ब्रदर है किसके? आर के। लो जी सेम जनरेशन में आ गया। R divide by S, divide का मतलब क्या है? सिस्टर। डिवाइड का मतलब क्या है? सिस्टर। तो आर जो है वो सिस्टर है किसकी? एस। उसके बाद है एस मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब क्या है? ब्रदर। तो ये ब्रदर है किसके? टी के। तो टी आ गया इधर। अगला है टी हैशटैग यू, हैशटैग का मतलब क्या है? डॉटर। टी जो है वो डॉटर है, किसकी डॉटर है बच्चे? यू की। तो यू कहाँ आ जाएगा? ऊपर। इतनी बात आई बच्चे समझ में। अब ये सारे तो क्या कहलाए? भाई बहन कहलाए, क्योंकि एक ही सीरीज में है। अब ये देखो, ये इसका बेटा है और ये इसका कुछ ना कुछ मदर या फादर में से कोई एक होने वाला है। भाई ये अगर हस्बैंड है तो ये कौन होगी? वाइफ होगी। ये दोनों क्या कहलाएंगे? हस्बैंड और वाइफ, बीच में आएगा इक्वल टू का साइन। सवाल क्या दिया है? यू पी से किस प्रकार संबंधित है? ये इसकी पत्नी कहलाएगी बच्चे, क्या कहलाएगी? पत्नी। बहुत आसान आसान से सवाल है। इन आसान आसान सवाल को करोगे तभी जाकर आपके बेसिक्स क्लियर होंगे, और एक बार बेसिक क्लियर्स हो गए उसके बाद जितनी प्रैक्टिस करनी उतनी प्रैक्टिस करो, उतनी जल्दी जॉब मिलेगी। आगे सवाल देखो बच्चे, इन क्वेश्चन को भी हम लोगों को पीछे से ही ट्राई करना है, ठीक है। यहाँ देखो पी हैशटैग क्यू, हैशटैग का मतलब क्या है? डॉटर। आपको सीधा यहाँ जाना है, पहले तो क्या मिलना चाहिए? हैशटैग, हैशटैग का मतलब क्या है? डॉटर। तो भाई पी जो है वो डॉटर है किसकी? क्यू की। तो क्यू आ गया ऊपर जनरेशन में, पी आ गया नीचे वाली जनरेशन। अगला क्या दे रखा है? डिवाइड। डिवाइड का मतलब क्या है? सिस्टर। ये जो सिस्टर है किसकी? आर की। लो जी आर की सिस्टर आ गई। सिस्टर आती है सेम जनरेशन में, इधर रखेंगे। अगला क्या है? हैशटैग एश, हैशटैग का मतलब है डॉटर। ये डॉटर है किसकी? एस की। तो एस कहाँ आ गया? ऊपर, ठीक है। उसके बाद माइनस टी, माइनस का मतलब है मदर। ये मदर है किसकी? टी की। तो जिसकी मदर है वो कहाँ आएगा? नीचे। उसके बाद है हैशटैग यू, हैशटैग का मतलब है डॉटर। ये डॉटर है किसकी? यू की। तो यू कहाँ जाएगा? ऊपर। अब यहाँ देखो इंपॉर्टेंट बात, ये दोनों भाई बहन है, ठीक है। इसका रिलेशन इसके साथ है, इसका रिलेशन इसके साथ, इसका मतलब ये कौन होंगे? ये हस्बैंड हो गए किसके? एस के। इन ये दूसरे वाली जनरेशन हो गई और ये तीसरे वाली जनरेशन हो गई। फिर से सवाल पूछा है यू का पी के साथ क्या रिलेशन होगा, यू का पी के साथ क्या रिलेशन। अब यहाँ देखो ये माता पिता, ये क्या है? इनकी बेटी, और ये कौन है? बेटी, तीनों की तीनों, बेटी का बेटी की बेटी, ठीक है। तो बेटी की बेटी क्या कहलाती है? नातिन कहलाती है। यहाँ है कोई नातिन, ठीक है। लेकिन इसने पूछा क्या है? इसने पूछा है यूपी से किस प्रकार संबंधित है।
ठीक है, तो भाई यू इसका कौन लगा, यू इसका कौन लगा, नाना लगा। मम्मी के पापा, आपकी मम्मी, मम्मी के पापा क्या लगेंगे, आपके नाना लगेंगे। क्या लगने वाले हैं, नाना। तो आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा, ए नाना। चलो बच्चे अब मेरी बात ध्यान से सुनना। अब इन्हीं डाटा के बेसिस पर आपको ये पांच सवाल ट्राई करने हैं और इन पांच साल को, पांच सवालों को ट्राई करने के बाद आपको बताना है कि इनमें से कौन सा पी यू का भाई है, पी यू का भाई है। पांचों सवाल ट्राई करोगे, एक तरीके से पांच सवाल हो गए, प्रैक्टिस के लिए कोई ना कोई आंसर आएगा, एक आंसर वो आएगा जिसमें इसका भाई बनने वाला है। ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है, ठीक है। एक नेक्स्ट क्वेश्चन और देखो, सेम ही है, पांच सवाल फिर से ट्राई करने हैं आप लोगों को सेम इसी क्वेश्चन के ऊपर, और क्या बताना है, पी यू की सास है। कुछ ना कुछ आंसर फिर से आएगा, लेकिन आपको वो बताना है जो पी यू की सास है, वो वाला ऑप्शन आपको बता देना। इतनी बात आई समझ में? उम्मीद है कि आपने अच्छी खासी प्रैक्टिस कर ली होगी। तो कुछ बच्चों का मेरे पास मैसेज आया था कि सर इस वाले क्वेश्चन की ना अच्छी खासी प्रैक्टिस करवा दो, तो अच्छी खासी मेरे हिसाब से प्रैक्टिस हो गई है, बाकी जितनी प्रैक्टिस करो उतनी ही कम है। जब तक आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो अपनी प्रैक्टिस करते रहो, क्या पता आपकी प्रैक्टिस कब रंग ले आए, समझ रहे हो बच्चे। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, ठीक है। तो आज अपना सेशन भी कंप्लीट हो गया है। तो BLOOD RELATION का जो पहला पार्ट है वो आज हमने अच्छे से कवर कर लिया है। बाकी एक क्लास और लेंगे और इसके अंदर बाकी जो दीवार पे टंगे हुए तस्वीर को देखकर जो हम आंसर बताते हैं कि दीवार पे टंगी हुई तस्वीर को देखकर एक व्यक्ति ने कहा इसकी सास मेरी बुआ की लड़की है, तो बताओ मेरा उसके साथ क्या संबंध है, इस तरीके के सवाल वहाँ से निकल के आते हैं। तो उन सवालों को भी देखते हैं किस तरीके से वो डील होंगे। आज के लिए फ़िलहाल हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास के लिए। धन्यवाद।